एक तिरपाक्षिक वारता आरंब करेंगी, पॉलिटिकल डायलोग आरंब करेंगी कि ये समस्या का समाधान हो सके, वहाँ सांती बहाल हो सके, वहाँ के स्कूल, कॉलेज खुल सके, वहाँ की सिक्षा ब्यवस्ता सुचारू हो सके, चाहे बगान खुल सके, पिछले डेड़ सो साल में पहली बार हुआ है, कि जो सेकेंड फ्लस आप, टी लीव फ्लकिंग होता है, वो इस बार नहीं हुआ, और जिसके कारण, टी ओक्षन भी ओपन लहीं हो सका, लोगों ने कुछ ऑनलाइन तो किया है, किन्तु जो टी ओक्षन के माद्यम से होना चाहिए था, नहीं हो सका है, और इसमें वहाँ की एकोनॉमी को भी नुक्सान पहुँचा, और चुकि हमारे उपर से ही शिला, ये अपना सिक्किम लोग जाते हैं, कि सिक्किम की मेरे को मैं रिपोर्ट ले रहा था, मैं बागडोगरा एयरपोर्ट से, क्योंकि प्रतिनिदी के रूप में मैं वहाँ बागडोगरा एयरपोर्ट की वेलफेर का चेहरमेन हूँ, तो मैं रिपोर्ट ले रहा था कि यात्रियों की गिरावट कितनी आई, तो उसने कहा कि सर 50 परसेंट हो गया, तो जो लोग जाते हैं, हमारे यहां से वहाँ परेटन के लिए उनका भी बंद हो गया, परेटन उद्योग बंद हो गया, इन सारी चीजों को विचार करते हुए, मैं सबस्ता हूँ, पस्षी मंगल सरकार को अभी लंब इस पर कारवाई करनी चाहिए, और इन्हों ने जो मेमरेंडम दिया है, मैं अपने कर्तवे का निर्वहन करते हुए, कर्तवे का निर्वहन करते हुए, मैं उन तक पहुंचाऊंगा, और फाइनली फिर मैं एक बार अपील करता हूँ, कि जो आमरे नंसन चल रहा है पिछले 14 दिनों से, उन नौजवान भायों को मैं आगरा करता हूँ, अनुरोद करता हूँ, उनके पतिनी धी के रूप में, कि आप की वेदना को हम समझते हैं, तकलीफ को समझते हैं, पर आप अपना आमरे नंसन गिर्प्या करके, काउं के किसी भी मुख्या को वृद आद्मी को बुला कर, किसी मा को बुला कर, किसी नानी को बुला कर, उसके हाथ से निमुपानी पाग पी के उसको समाप्त करें दन्यवाद दूसरा एक और एक और बात रहे गया दुर्भाग से दुर्भाग से पिछले डेड़ महिना से इंटरनेट बंद है और इसी बीच बचों के हायर स्टेडीज के लिए ओनलाइन एजुकेशन में अप्लाई करने की डेट थी इतना तक कि नॉर्थ बेंगॉल उनिवर्सिटी विश्वभारती उनिवर्सिटी और हमारी जादपूर उनिवर्सिटी कैलकाडा उनिवर्सिटी रभिंद्र भारती उनिवर्सिटी बंगाल की उनिवर्सिटी और दिल्ली की उनिवर्सिटी या पूने और बैंगलोर की उनिवर्सिटी सब जगा ओनलाइन अप्लाई करके एड्मिशन लेने की जो तारीक थी हम जहां जहां तक प कि रेजिस्टेशन नहीं कर सके। दूसरा, जी एस्टी का माइग्रेशन हुआ, और सबको कहा गया था कि एक टिस जुलाई के पहले आप अपने सारे Central Excise, Excise, Sale Tax, Central Sale Tax के नमबर जो है वो माइगरेट करके GST में आजेए, One Tax, One Nation हैं ये करके जो एक निया रिजीम सुरू हुआ एक जुलाई को तो 30 जून तक ये कम्प्लीट करना था वो नहीं कर सके अब उसके साथ साथ जो हमारे पास में बहुत सारे संपरक हैं आर्मी ओफिसर्स हैं, पैरा मिलिटरी में काम करते हैं उनका भी अनुरवद आता है, वहा के परतिनदी के रूप में कि हम अपने परिवार के सदस्यों से बात नहीं कर सकते whatsapp नहीं कर सकते हमारे बुढे माबाप गौ में रहते हैं और नहीं वाटसवीर नहीं देखी मा की अपने बच्छों की तस्वीर नहीं देखी और बड़े भावुक हो जाते हैं कि इन सारी चीजों को और फिर जो लोकल चैनल गेबल टीवी जो है सब कुछ बंद कर दिया कुछ लोग फेस्बुक चलाते थे फेस्बुक के माद्यम से कुछ करते थे वो भी बंद कर दिया ये सारा भी पिछले डेड़ महीने से बंद है मेरा अग्रा पस्टिम बंगाल सरकार से है कि आज कलकत्ता के लोगों को अगर जैसे जिसके घर में पंखा है दो मिनिट के लिए लोट सेडिंग हो जाए लगता है प्राण निकल जाएगा पर उससे भी जैदा अभी हुआ है कि अगर वाटसेप ना कम करता हो या मोबाइल में सीगनल ना आ रहा हो तो लगता है कि हम भी खो गए और वो भी खो गए सारी दुनिया निकल जाती है तो पिछले डेड़ महीने से वहां कुछ नहीं हो रहा है तो इन सारी चीजों पर ध्यान रखते वे मैं समझता हूं कि वो भी होना चाहिए कि चालू हो तुरंत उसकी विविवस्ता हो और सांती बाहल करने में इसका भी एक योगदान होगा अब ही इंकम टेक्स का रिटरन जैसे आम ने जी एस्ट गा बताया लोग अभी अपने इंकम टेक्स का रिटरन नहीं बाढ़ सके ओनलाइन करना है कि है अभी तीन दिन है तो तीन दिन के पहले भी करेंगे तभी तो होगा 48 गंटा है तो 48 गंटे के लिए भी अगर कुछ होगा तभी होगा अब वो करेंगे वो सब कुछ करेंगे किन्तों ये आगरा मेरा मुक्हमंत्री को है क्योंकि मुक्हमंत्री ने अपने आदेश पर ये बंद कराया ठीक है धन्यवाद चलिए धन्यवाद इन्यवाद उत्ती करेंगे खरा अच्छ करेंगे तो ये रिए दूर पर ये घिन्यवाद करा है